चलिए यहाँ पर स्टाट करते हैं आपका पहला प्रस्ण आपर जो की 70 नमस्ट रस्टाट है कि 12 खेड़ा किस जन्पद में ऊस्ती थे यहाँ पर आपको जवाब देना है फटा फट अंसर दीजी भाई फटा फट यहाँ पर टेस्ट को कंपलिट करते हैं चलिए 70 के यहाँ जवाब बिल्कुल सही जवाब है option right बिल्कुल सही जवाब option right आपको यहाँ पड़ी हो जएगा 12 खेड़ आपके सा जहाँपूर में है ठीके कहाँ पर है सा जहाँपूर में चलिए next question आपसे एगला पूछा गया है बौध बिहार जितवन कहां इस्तित है बौध बिहार जितवन कहां वर्स्तित है 71 के जवाब दीजिए चलिए 72 के जवाब हो जएगा option right ए हो जएगा स्रावस्ति हो जएगा ठीके स्रावस्ति चलिए next question रंग नात जी का मंदिर कहां पर है 72 के जवाब दीजिए चलिए यहाँ पर बात्तर के जवाब हो जाएगा option right up का D ब्रंदावन में ठीक है जिसका जवाब D आ रहे बिल्कुछ सही है ब्रंदावन में नेस कोशन सरगवेरपुर वर्तमान में कहां पर है सरगवेरपुर वर्तमान में कहां है 73 के जवाब दीजे चलिए यहाँ पर 70 के जवाब हो जाएगा option right up का C आपके option right up का C आपके प्रियाग में ठीके प्रियाग में नेस को चनाब से एगला पूछा गया है कि ब्रह्मा शारडी कि सिस्थान का मून लाम था? ब्रह्मा शारडी जो मून लाम था उककी सिस्थान का नाम था 74 जवाब दीजए चले 84 का option right up का तो बी हो जाएगा आपके बर्साना का ठीके बर्साना का option right up का बियो हो जेगा बर्साना जांकि लटमाल हो रहे हैं आपकि आपकी प्रसित्द है नेश बताईए कि बिंदवासनी देवी का मंदीर प्रसित्द है जो आपका किस जयनपद में है बिंदवासनी देवी का प्रिसीत मंदिर किस जन्पद में है, 75 के जवाब दीजे, चलिए 75 का उपसन राइट अप कस्ती हो जएगा, मिर्जापूर में, ठीक है, मिर्जापूर, नेस कोशन जवाब दीजे, सरंगी रिशी का मंदिर किस जन्पद में हो ज़ती थे, 76 का सही आप बिठोर में थोड़े स्पीड में रहे है भाई नात संपरदाय का सिद्ध पीट गोला गोकरनात किस जन्पद में है आपके लखीम पूर खीरी में जैनियों का कासी किसे का जाता है 79 का जवब दीजे चले 79 का उप्सिण राइट बिल्कु सह abgrass है आपके हस्तिनापूर को का जाता है ठीके किसे कहते हैं तो 79 को आपसन राइट अपका D हस्तिनापूर को कहते हैं नेस्स कोश्चन देवबंद कीस जनपाद में है आपने देखा था देवबंद कीस जनपाद में है 80 के जवाब दीजे 80 के जवाब option right up का सी हो जएगा आपके सहारनपुर में ठीके देवबिंद कहा है आपके सहारनपुर में अगला है सुकृताल किस जनपाद में होस्ती थे सुकृताल किस जनपाद में होस्ती थे क्यासिक जवाब दीजे तो ऐस बशचपतャल के प्राइभ देवी का मंदिर जो आपका परसित मंदिर है कहा पर है पाटिश्वरी देवी का प्रसिद मंदिर कहाँ पर है 84 जवाब दीजियाँ पर 84 उप्सन राइट अप का यह हो जाएगा बलरामपूर में ठीके कहाँ पर आपके बलरामपूर में Next question गुरू दुरोणाचार की जन्मिस्तिली बताइए गुरू दुरोणाचार की जन्मिस्तिली कहाँ पर है 85 जवाब हो जाएगा उप्सन राइट आपका B हो जाएगा कंपेल ठीके कहाँ पर कंपेल उप्सन राइट अपका B हो जाएगा Next question महापर निर्वाण मंदिर कहाँ पर है Repeated question आपका है महापर निर्वाण बिल्कुर सही है option आपका C हो जाएगा कुसी नगर C नमबर कुसी नगर अब आपको यहाँ पर सुमेलित करना है 87 नमबर में और यहाँ पर दे सकते हैं कि जो आपका साह जी का मंदिर है कहाँ पर है साह जी का मंदिर यह आपका ब्रंदवन में है ठीके इसका सेकेंड हो ज जाएगा हुलास खेड़ा जो आपका है यह आपका कहाँ परता है तो है राजगार की बात करें तो हुआ आपके वारा रसी में और लाल दर्वाजा आपके जो है आपके जॉनपुर में है ठीके इस प्रकास से second third fourth और आपका first हो जाएगा option right up का B हो जाएगा ठीके चलिए next question आपका अगला पुछा गया है 18 नमबर तरह आपसे सुची first और सुची second को सुमेलित करना है यहाँ पर आपके कह सकते हैं कुछ आपके वो है यहाँ पर जो आपका भीतरी है ठीके भीतरी यह आपका पढ़ता है आपके गाजीपूर में ठीके गाजीपूर में इसका आपका थिरी हो जाएगा लोलार्क कुंड जो आपके कह सकते हैं यह कहाँ पढ़ता है आपके यह आपके पढ़ता है वारानसीम पढ़ता है मडिक परवत आपका ये परताब के अयोध्धम पड़ता है और पंच मैल आपके फटेपुर सीक्रीम पड़ता है ठीके इस प्रकास से जवाब का जवाब हो जएगा थार्ड फोर्थ और फर्स्ट और सेकेंड हो जएगा ऑप्सन रैट अपका डी सही हो जएगा चलि नेश कोर्शन माहशददीची का अस्रम कहां है जवाब दिजे माहशददीच का अस्रम जो है कहां पर है 89 का जवाब दिजे बिलकुस सही जवाब है आपके सीतापुर के नए मिसारान डय पका भी सही हो जएगा नेस कोर्शन, मिस्तरिख किस जनपद में अस्तित है, नब्विक जवाब हो जाब हो जाएगा, कौन सा छही है, option rate up का B हो जाएगा, मिस्तरिख हाइग के सीता पूर में है, किस इस्तान को पी लो सान कहा गया है, किस इस्थान को P लोज सान कहा गया है एक क्यानमे का जवाब हो जाएगा Option रेट अप का B अतरंजी खेड़ा ठीके अतरंजी खेड़ा Option रेट अप का B हो जाएगा Next question कि वरत्याकार अगनी कुंड किस इस्थान से प्राप्त हुए है 92 का साइज़ा आप क्या हो जाएगा तो Option रेट अप का A हो जाएगा आपके अतरंजी खेड़ा Option रेट अप का A हो जाएगा ठीके Next question किस इस्थान का प्राची नाम आयाजसा था किस इस्थान का प्राची नाम आयाजसा था गुपत काल तक के साच मिले हैं तो ये देख सकते हैं ये साच आपके जो प्राप्थ हुए हैं आपके उत्री काली, ओबदान, मृदभान, स्रंसकर्स लेके गुपत काल तक के ये मिले हैं आपस्छा राइट आप असी हो जाएगा आपके सी नमबर रवध्या से नेस question, उत्री पांचाल की राध्धानी थी, इसका जवाब दीजे, repeated question है, तो उत्री पांचाल की राध्धानी थी, आपकी I-6, option right up का A, स ही हो जाएगा. नेस कोर्शन, मित्रुपादी वाले राजाओं की सिक्के कहां से प्राफ्ट हुए हैं मित्रुपादी वाले राजाओं की सिक्के कहां से प्राफ्ट हुए हैं 96 जवाब दीजे 96 को अप्सन राइट आप कसी हो जाएगा आपके हर सवर्धन की समय में ठीकै नेस्ट कॉरूशन कीस नगर पर प्रिभुत्त िस्थाफित करने हे तू त्रिपुट संगरस हुआ था हमने आपको तया था था त्रिपुट या संगरस जवब को हुआ था तिस एस्थान को प्राप्ति केसिकét प्रभुत्ति के लिवा था 99 का जवाब हो जागा option right आपका ये आपके कन्नौज के लिए ठीके कन्नौज के लिए next question मुहमद गोरी के आकरमट के समय कन्नौज का सासंग कौन था 100 का जवाब दीजे यहाँ पर बिल्कुछ सही है आपके जैचंद गड़वाल आपके कन्नौज के सासग नेस्ट question करें आपसे दच्छडी पंचाल की राध्धानी थी 100 का जवाब दीजे तो 102 का option right आपका यहाँ पर हो जाएगा एक सु तीन का जवाब दीजे चलिए 103 का option right आपका हो जाएगा आपके कुसी नगर का ठीके नमबर कुसी नगर का अगला है महा जन्पत काल में कौसामबी किस जन्पत की राध्धानी थी 104 का जवाब देना है चलिए 104 का option right आपका हो जाएगा आपका यहाँ पर बी नमबर आपका वत्स ठीके 104 का option right आपका बी हो जाएगा वत्स कौसा इस्थल उत्तरा पत्व वा दच्छिन पत्व का पड़ाव इस्थल था 105 का जवाब दीजिए 105 का option आपका है कौसामबी अगला है कौसामबी इसके आकरमट ने कौसामबी को 20 छती पहुंचाई थी किसके आकरमड ने कौसांबी को विशेश छती पहुचाई थी 107 का जवाब दीजे चलिए 107 का option right जो आपका हो जाएगा option right आपका हो जाएगा ए नमबर आपके तोरण मड़के आकरमड के समय कौसांबी को विशेश छती पहुच गई थी next question आपसे कहा रहा है आपका D हो जाएगा next question सुल्तान जलालुद्दीन खिलजी के समय कड़ा का सुवे दार जो था कौन था 110 का जवाब दीजे 110 का option right या आपके थे अलाउद्दीन खिलजी थे next question सेर्शा सूरी की मृत्वी कहां पर होई थी 112 का जवाब दीजे सेर्शा सूरी की मृत्वी कहां पर होई थी बिल्कुल सही है आपके कलिंजर option right अप कभी कलिंजर में next question कलिंजर को किस मुगल वाथसा ने अपने आधिन कर लिया था तो यहाँ पर आपके कलिंजर को किस मुगल वाथसा ने अपने आधिन कर लिया था 113 का जवाब दीजिए यह है आपके option C आपके एमाक ने इक ब्रक ने डिली शल्थनत का अंग बना लिया थे इससलाइब को लिख सलद्राइब को अवस्तित है चलिए 7 का जवाब दीजिए यहां पर सभी लोग कनक भवन किस जनपद में है very good option right up के याँ पर C हो जाएगा फैजाबाद ठीक है फैजाबाद अवर्तमान में जो कि अयोध्या हो गया है और अयोध्या में ही आपका कनक भवन है ठीक है चलिए next question आप से एकला दिया गया है कि राज में E को परेटन हे तो किस विभाग को अधिकरत किया गया है तो E को परेटन हे जो आपका विभाग है या आपका कौन सा विभाग है option right up का हो जाएगा D आपका one विभाग option right up का D सही हो जाएगा next question आप से एकला पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश में अप्रवासी भारतियों के लिए अपने पूरुजों की तला समंदी कौन सी योजना चलाई जा रही है या कि अप्रवासी भारतियों के लिए है जो कि अपने पूरुजों की तला समंदी योजना है कौन सी योजना है 9 का option right आपका C हो जाएगा discover your roots योजना option right आपका C हो जाएगा next question आप से गला है कि प्राचीन कालिन I-76 वर्तमान में उत्तर प्रदेश के किस जनपद में है 10 का सही जवाब दिजिए तो आपका I-76 वर्तमान में का पर है option right D हो जाएगा D-number आपका सही हो जाएगा अगला है अतरंजी खेड़ा वर्तमान में उत्तर प्रदेश के किस जनपद में है ग्यारक जवाब दिजिए आपर तो यहाँ पर आपका right answer आपका हो जाएगा बिलकुर सही है B आपको eta हो जाएगा ठीके डारेक्ट तो नहीं दिया है ठीके लेकिन आपको लगबग eta दे दिया गया है ठीके नेस कोशिन आपका अगला दिया गया है कि महाजनपद काल में आयोध्या किस महाजनपद का भाग था 12 के जवाब क्या हो जाएगा तो यहाँ पर right जवाब हो जएगा option B, causal, ठीके कहा का था, आपके causal option right up का B सभी हो जएगा, अगला है कापिल वस्तु की पहचान उत्पर प्रदेश के किस जनपस से की गई है, जो कापिल वस्तु है, इसकी पहचान उत्पर प्रदेश के किस जनपस से की गई है, तेरा का जव नमबर सिधार्थ नगर ठीक है सिधार्थ नगर नेस कोईशन आप से लुम्बनी उत्तरप्रदेश के किस जनपत के समीपस्थ है आपको यहां पर समीपस्थ है चौदक जवाब तो चौदक जवाब हो जगा अपसन आपका D महाराज गंज ठीक है D नमबर महाराज गंज नेस कराब से संत मलूक दास की जनम इस्तली कहां इस्ति थे संत मलूक दास की जनम इस्तली कहां पर इस्ति थे पंदरा का जवाब दीजे और पंदरा का ऑप्शन राइट जो हो जाएगा यहां पर जवाब चलिए हम भी बता देते हैं ऑप्शन राइट अपका C हो जाएगा कड किस जीले में इस्तित है कोशित आपका कल्वी आया था रेपीट हुआ था और हमने बताया था कि जब से आपकी इलावा से कोशामवी अलग हुआ तो आपके आ गया है कोशामवी में ऑप्सन राइट आपका ए हो जाएगा अगला है कि घोसित राम विहार का निर्माड किस जन तकर का जन्म कहा हुआ था जैन धर्मी के प्रतम तीर्थ कर रिसर्व जो है इनके जन्म कहा हुआ था अठालक ऑप्सन राइट सही जवाब हो जाएगा ऑप्सन ए आयोध्या हो जाएगा ठीके ए नमबर आयोध्या अगला है कालपी किस जन्मपद में है कालपी किस जन्मप का मंदिर किस जनपद में स्तित है भीतर गाउं का मंदिर किस जनपद में है 20 का जवाब दीजे चलिए 20 का जवाब होजएगा option right एई होजएगा आपका कानपूर बिल्कुल सही है option right आपका एई होजएगा आपका कानपूर ठीके next question आपसे करा है साकुम्री देवी का मंदिर किस जनपद में है साकुम्री देवी का मंदिर किस जनपद में है एक इसका उप्शन राइट चलिए एक इसका उप्शन राइट बिल्कु सही है साकुम्री देवी आपके सहारनपुर ठीके उप्शन राइट अपका C हो जाएगा नेस्ट कोशन मगहर किस जनपद में उस्ती थे मगहर किस जनपद में उस्ती थे फटा फट अनसर दीजिए 22 का जवाब option right B हो जएगा आपके संत कवीर नगर ठीक है option right आपका B हो जएगा संत कवीर नगर नेस्ट कोशन उत्तर प्रदेश के किस जनपद में भ्रग मंदिर है उत्तर प्रदेश के किस जनपद में भ्रग मंदिर है 22 का सही जवाब दीजे चलिए 23 का सही जवाब हो जएगा option right A हो जएगा आपके बलिया में कहां पर है बलिया में नेस्ट कोशन इसका प्राचीन नाम ब्रम्हा वर्थ तीर्थ है चलिए 24 का जवाब दीजे और 24 का सही जवाब हो ज़येगा option right आपका C आपके बिठूर का जो प्राचीन नाम था वो आपका ब्रम्हा वर्थ था ठीके Next question मैत्रे परियोजना किस जनपद में चलाई जा रही है 25 का जवाब दीजिए चलिए तो 25 का option right up का यहाँ पर यह हो जाएगा आपके कुसी नगर ठीक है option right up का यह हो जाएगा कुसी नगर next question गड़ मुक्ते सोर का मेला किस जनपद में लगता है गड़ मुक्ते सोर का मेला किस जनपद में लगता है 26 का जवाब दीजिए चलिए तो बिल्कुल सही जवाब है option right up का C आपके हाप ओड में ठीक है कहाँ पर हाप ओड में next question वरा भगवान का अयतिहासिक मंदिर कहा इस्तित है वरा भगवान का अयतिहासिक मंदिर कहाँ पर है जवाब दीजिए 27 का चलिए 27 के जवाब आ रहे हैं शुरू हो गए है और option right up का हो जगा सोरो जो कि आपके एटा सोरो है option right up का ए हो जगा सोरो next question गुस्वामी तुलसी दास का जन्म गुस्वामी तुलसी दास का जन्म राजी के किस जन्मपद में हुआ था 28 का जवाब दीजिए 28 का जवाब यहाँ पर बिल्कुल सही है option right up का यह हो जगा बांदा ठीक है देखो बांदा है लेकिन आपको पता है कि करवी स्टेशन के पास आपका चित्रकुट राजापूर ग्राम है वहाँ पर हुआ था जो कि आपके कह सकते हैं आपके बांदा जन्मपद पढ़ता है ठीक है चलिए next question संकिसा वर्तमान में किस जन्मपद में है संकिसा वर्तमान में किस जन्मपद में है जो कि आतिहासिक तताधार्मी के स्थाल इंप्रमुक नगर भी है चलिए 29 का जवाब option right आपका हो जएगा आपके D number फरुखाबाद ठीक है यहाँ पर आपके गौतम बुद से related आपके कह सकते हैं आपके एक मठ भी है ठीक है चलिए अगला है सूफी संत सेख सलीम चिस्ती का मगबरा कहाँ पर है सूफी संत सेख सलीम चिस्ती का मगबरा कहाँ पर है तीस का जवाब दीजिए तो सेख सलीम चिस्ती का जो दरगा है वो आपके option right आपका C हो जएगा आपके आगरा में है कहाँ पर है सूफी संत सेख सलिम चिस्ती का मकबर आप पूछाया है तो मकबर आपके कहाँ पर है आपके option डपकर C हो जाएगा आपके आगरा ठीके जो कि आपकर कह सकते हैं कि आगरा जो है आगरा के पास C आपका है फतेपुर सीकरी है ना तो option के अनुसार आपको पर सई करना होगा ठीके तो जवाब हो जाएगा आपके यहाँ पर कौन सा आपका C हो जाएगा आगरा वैसे आपका है क्या फतेपुर्शीकरी ठीके चलिए next question ये पदमावती सती मंदिर किस जनपद में है 31 का जवाब दीजी चले 31 का option right up का यहाँ पर यह हो जाएगा आपके कन्नोज में है कहाँ पर है कन्नोज option right up का A हो जाएगा next question रेशियों की तपो इस्तिली जो की नए मिसारण कहाँ पर है 32 के जवाब दिजी चले यहाँ पर बिल्कुँ सही जवाब है 32 का option right up का D हो जाएगा आपके सीतापूर option right up का D हो जाएगा सीतापूर next question रेशियों के आपसे इत्माद दौला का मगबरा कहां इस्तित है इत्माद दौला का मगबरा कहां इस्तित है 33 के जवाब दिजी यहाँ पर 32 का option right बिल्कु सही है, option आपके इह हो जएगा आगरा हो जएगा E number next question दयाल बाग कहां इस्तित है चले दयाल बाग कहां पर है आपको जवाब देना है 34 के जवाब दयाल बाग तो दयाल बाग आपके है option right up का C हो जाएगा अगले है अच्छे ब्रच उत्तर प्रदेश की किस जनफद में है अच्छे ब्रच उत्तर प्रदेश की किस जनफद में है 35 का जवाब क्या हो जाएगा जलिए हाँ पर 35 का जवाब OFFTION रेट अपका यू जाएगा आपके इलहाबाद Next Question सायद सलार वा मसूद गाजी की दरगा कहाँ पर है यह कोर्शन बहुत बार पूचा गया है तो सायद सलार वा मसूद गाजी की जो दरगा है कहाँ पर है 36 का जवाब तो आपको पता है सायद सलार मिला भी लगता है वहाँ पर आपके बहराइच में वह आरा नसी, देखे हम थोड़ी स्पीड में इसलिए हैं, क्योंकि कुछ आ रहे होंगे, आपको कुछ नहीं आ रहे होंगे, तो आप लोग मस यहां पर पढ़ते चलिए, अगर आ रहा है तो जवाब देते चलिए, चलिए निर्वांड महुसो कहां मनाया जाता है, निर्वा किस जनपद में उस्तित हैं, 49 जवाब दीजी, चलिए 49 का सई जवाब हो जाएगा, सी नमबर आपके गोरकपुर में, अप्सन राइट आपका सी हो जाएगा, नेस कोईचन आप से कह रहा है, लखनो का प्राची नाम क्या था, लखनो का प्राची नाम क्या था, 40 का थार थाथ के सकते हैं, आपर जनव की बात कर रहा है, तो पासनात उत्तरपदे से किस जनपद में थे, या के सकते हैं समंदित है, एक तारिस को उप्सन राइट, आपके 80, ठीक है, ओप्सन राटप का यह हो जाएगा, 80, नेस कोईचन, सीकंदरा किस जिले में अवस्तित है सीकंदरा जो की आपके अगबर की समाधी वहीं पर है, ठीक ना, तो सीकंदरा किस जिले में थे, 42 को उप्सन राइट आपके हो जाएगा, बी, आपके आगरा में है, ठीक है, कहाँ पर है, आगरा, चले, समाधी मतलब कह सकते हैं, समाधी ने कह सकते हैं, कह सकते हुनका यहाद रखेए चवारिस के जवाब हो जएगा डी सरावस्टी ठीके यहाँ पर इनों ने सर्वाधिक आपके उपदेश भी दिये हैं अगला है बिहारीजी का मंदिर कहां पर हैं 45 जवाब दिजेए चलिए 45 साई जवाब हो जाएगा औप्सन आपका Cạnh, आपके Vrandavan में है कहां पर है? Vrstandadan option right up का C हो जाएगा अगला है धमेक इस्तूप कहां पर है चलिए 46 जवाब दिजए धमेक इस्तूप कहां पर है चलिए option right up का हो जाएगा आपका बांदा ठीक है option rate आपका एप बांदा हो जाएगा next question repeated question उत्तर पदेश के किस जनपत को सिराज इहिंद कहा जाता है बहुत बार question पुछा गया है तो उत्तर पदेश के किस जनपत को सिराज इहिंद कहा जाता है 48 का सही जवाब 48 का सही जवाब होज़एगा option rate up का D आपके John Poore next question शेख सलीम चिस्ती का मगवरा कहा पर है शेख सलीम चिस्ती का मगवरा कहा पर है देखो question वही आ गया फिर से लेकिन कह सकते हैं पहले गुमाया गया था लेकिन अब वास्तिविकता आ चुका है फतेपुर सीकरी option rate up का एस ही हो जाएगा चलिए द्वारीका धीस मंदिर कहाँ पर है पचास के जवब दीजे चलिए यहाँ पर द्वारीका धीस मंदिर है option right 50 कसी हो जाएगा आपके मथुरा में है जौन पुर नगर की स्थापना किसकी इस मरत्य में की गई थी आप सबको पता होगा कि जौना खाँ जौना खाँ का जो कह सकते हैं जौना याता था किस नाम से तो आपके बी option मुहमद बिन तुगलग ठीके option right up का बी सही हो जाएगा next question कौन सा इस्थल 20 दरोवर इस्थल की सूची में सामिल नहीं है तिरपन का जवाब दिजिए कौन सा विस्थल दरोवर इस्थल में आपकी सूची में नहीं सामिल है यह है आपका अकबर का मगवरा option right आपका D हो जाएगा अकबर का मगवरा next question निमनिकित में से कौन सा युगम सुमेलित नहीं है सुमेलित नहीं है 54 का जवाब देना है यहाँ पर ब्रंदा वन मंदिर आपके मत्रा में है जेके मंदिर आपकी कानपूर में है यही आपका गलत हो जाएगा जेके मंदिर आपके कानपूर में है विशुनात मंदिर वारनरसी देवी पाटन मंदिर आपके तुलसीपूर में है ठीके ना तो आपका जेके मंदिर आपके कानपूर में है ना कि लखनो में है प्रप्रेश का प्रचिन्तम जीवनत नगर किसे कहते हैं पच्पन का जवाब यहाँ पर क्या हो जएगा तो बिलकुस सही है पच्पन का उप्सन रैट अप का अभी हो जएगा इसे बोलते है वारन र्सी को थीके वारन र्सी को नेस्ट कोश्चन वहाप प्राची निस्थल जहां साथ हजार मुनियों की सभा में संपूर महाभारत का वाचन किया गया था अभी question आपका आया था इसी से वहाँ प्राची निस्तल जहां साथ हजार मुन्यों की सभा में संपूर्ण महाभारत का वाचन किया गया था यह है आपको option right यहाँ पर सही बताएए सभी लोग बताएए चले बिल्कुल सही जवाब आ रहा है option right आपका होजाएगा यहाँ पर आपका d नंबर ने मिशारंध ठीके शीतापुर ने मिशारंध next question जवाब देजिए 57 का चलिए 57 का option right आपका यहाँ पर d होजाएगा आपकी कौसांबी से option b कौसांबी next question कौसामभी इस्थित प्रभासगिरी इस्थल का संबंध है किस से संबंधित है चलिए तो प्रभासगिरी जो इस्थल का संबंध है या आपके option right up के B आपके जैन से है ठीक है question आपका यह repeat हुआ है next question सहत महित का संबंध किस जनपत से है 59 के जवाब दीजे चलिए बिलकुँ सही जवाब है option right up के D आपके स्तरावस्ती से कहां से है आपके स्तरावस्ती से next question निमिकित में से कौन सा बहुत परिपत का भाग नहीं है बहुत परिपत का भाग नहीं है 60 का जवाब दीजे तो देखिए यहाँ पर कपिल वस्तु कुशी नगर स्तरावस्ती हमने बताया था कि जो संकिसा है फरुखाबाद में ठीक है कहा जाता है कि जो गौतम बुद्ध है यहाँ पर अपनी मा से आखरी बार मिले थे ठीक है ना तो यहाँ पर कह सकते हैं कि यह तो आपके मुकरी स्थान है लेकिन जब आप्षन में आ जाता है तो आप्षन में किसको सही करेंगे सी नमर संकिस अप करेंगे समझ में आ गया चले अगला है महदया किसका प्राचीन नाम है 16 का जवाब दीजे 16 का आप्षन राइट आपका हो जाएग भी कुछ सही है सरधना ठीक है सरधना चर्चे अप्सन रेट अपका भी सही हो जाएगा ठीक है गोरकपुर का यह नाम किसके नाम पर पढ़ा था हमने कमेंट करके पूछा था और सभी बच्चों ने सही जवाब इसका दिया था तो पचास का आप्सन राइट यहां पर क्या हो ज कही गई थी आप्शन राइट यहां पर हो जもの सा ए नमर कोर्णडा ने निशकर है कि तो प्राइट की नमब्र करुच के रहे हैं महर चीप अपटंजली का जन्व किस जनपद में हुआ था महाश पतंजली का जनव किस जनपद में हुआ था option right हो जाएगा बी नंबर गोंडा में हुआ था सभी question आये हुए है बहुत ही बेतरीन question है पूरा test देखिए आपको मज़ा आ जाएगा नेश के रहा है स्वामी नरायड चापिया किस जनपद में अवस्तित है option right यहाँ पर क्या हो जाएगा तो option 54 का C हो जाएगा गोंडा तीक है गोंडा आपका सही हो जाएगा नेश के रहा है गोतम बुद्धनगर जिले की स्थापना कप की गई थी गोतम बुद्धनगर की स्थापना कप की गई थी option right इसका क्या हो जाएगा option right हो जाएगा आपका A number 1997 B में गोतम बुद्धनगर की स्थापना की गई थी और गोतम बुद्धनगर देखा जाए तो आपका सबसे साच्छर जिला है तीक है पेर लगे और नदांगर की स्थापना का आपकी गारी जनपर आपका शित्रकूट मंदीर हो आपका कामधगर परवत से ही चारो तरब से घीरा हुआ एक ठीक है इसके राम घाट जोकी मंदाक्नी तरब किस जनपद में होस्ती थे तो राम घठ है कहाँ पर आपका चित्रकोट आपसंद सी हो जाएगा आपका चित्रकोट निसके रहा है जानकी कुंड किस जनपद में श्थित है जानकी कुंड किस जनपद में श्थित है आपसंद भी हो जाएगा चित्रकोट ठीके चित्रकोट निसके रहा है इस फटिक सिला उतर प्रदेश के कि सुना भी होगा अंसुयत हम कहां पर है ? नामत पवित्र कूप किस जनपत में है Silicon Camerastic जो आपका है तीर-थी तरिस्टर वो कहां पर है इस जनपत का नाम क्या हो जाएगा ए नंमर चित्रकोड से जितने भी कोशन जुड़े हैं सभी कोशन आपको देखने को मिल जाएगा एक भी कोशन आपको नहीं चूटेगा यह टेस्ट अभी सभी बच्चों को बहुत अच्छी लगी है ठीक है नेश कहे रहा है कि उराई किस जनपत का प्रास्सालीक मुख्याला है यहां पर 66 का हो जाएगा ए नमबर 001 पर आपका हो भी में किया गया था की 1997 कंड़िये पहले किस जनपत इस जनपत का भाग था इन पतकर हो जाका मिद्सध कर्पर पिर身 के सबसे पूराने हमाझा पहरत चयाएं तो यह आपका वारा रसी में ने सकत को सब्सक्राइड के पास्षीर दो वाहिनी मेला किस जनपद में लगता है option right इसका क्या हो जाएगा option right हो जाएगा 69 का आपका B number चंदौली पश्चमी वाहिनी मेला कहा लगता है चंदौली option right आपका भी हो जाएगा निस कह रहा है अधोर संत बाबा कीना राम का जन्म किस जनपद में हुआ था तो अधोर संत बाबा कीना राम का जो जन्म हुआ था यह हुआ था कहा पर option C चंदवली में ही हुआ था ठीक है चंदवली में निसके रहा है हेतम का किला के ओसेस किस जनपद में है हेतम का किला के ओसेस किस जनपद में है यह कुण सा जनपद है अपसन राइट यह हो जाएगा चंदवली ठीक है चंदवली निसके रहा है जोतिबा फूले नगर जनपद पहले किस जनपद का हिस्सा था जोतिवा फूले नगर जनपद पहले किस जनपद का हिस्सा था 72 अप्सन हो जाएगा C नमबर मुरादाबाद का था ठीक है मुरादाबाद निसके रहा है जोतिवा फुले नगर को अलग जनपत कब बनाया गया option right यहां पर हो जाएगा कड़ी नमबर 1997 निसके रहा है आरंब में जहासी पर किस वनस का सासन था जब आरंब में जहासी थी तो उस समय जहासी पर किस वनस का सासन था किसका सासन चलता था और Onlyā centuryinasansa हो जएगा चंडीव सास कोंगा ठीका ठीक है चंडीव सास को निस कहीं है यहाний से कि यॉनाइचिट प्राविंस का हिसस कप बनाया गया यह भनाया गया यह बनाए गया आपका 18906 318 से 226 नेज यütfen संसे किस जनपत में व्यवाश् effort का लॉच्वारिश आ नहीं कहलाए यहां पर पर हमें जानपुर्सैर की स्थापना किसम ने हुचिए शुंचता गया जानपुर के बारे में तो जानपुर्सैर की स्थापना किस ने की थी जानन पर यहाँ पर हो जाएगा 78 का बी नमबर फिरोज साथ तुगलक ने बनवाया था ठीके मतलब जौनपुर सहर की स्थापना किया था और महमद बिन तुगलक का नाम था जौना खाँ उनी की याद में फिरोज साथ तुगलक ने बनवाया था जौनपुर सहर निश कर रहा है, सरकी सासक उत्तरपरदेश के किस जनपद में था, इस जनपद का नाम क्या हो जाएगा? 79 खाईगा यहांपर ओनर्फटाथ, जोनपुर, एक जोनपुर, जोनपुर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? ये फह भी कोष dictionary है पूछा भी गया है तो जुआनपूर जो सहर आपका है जुआनपूर किस नदी की किनारे इस्थित है ओपसन राइट ये नमबर गोंती नदी की किनारे गोंती नदी की लखनोव है सुल्तानपूर हो गया और जुआ पूरहिं अपे बसे हुए हैं स्टल किस जनपद में चुका बीच बीच नमक परटकन जो परटन हिस्तल है वो किस जनपद में अफशन राइट इसका क्या होजाएगा यह नंबर पी लीवीद ठीक है फुलर करती है फुलर जील से आपकी गुंदी निकलती है निस कहा रहा है उत्तर प्रदेश का 17 जनपत कौन सा है यहां पर हो जाएक सिंपर प्रताब गड़ के लिए जाना जाता है बांदा गेरूक उत्पादन में होता है ठीक है और निस कोशन के रहा है कि कौन सा जनपत बेलहा दे भी मंदिर के लिए प्रिशिद्ध इस मंदिर का नाम क्या है अप्सन राइट 83 का हो जाएगा या पर कौन सा बी नंबर अर्था प्रताब गड़ है ठीक है प्रताब गड़ निसके रहा है कवी हरिवन्स राय बच्चन की जन्विस्तिली पूछा गया था भी पुलिस में क्यो नंबर फिरोजाबाद में फिरोजाबाद में ठीक है निसके रहा है फिरोजाबाद सहर को किस ने बसाया था फिरोजाबाद सहर को किस ने बसाया था यह बसाया था फिरोज सातुगलक ने ठीक है फिरोज सातुगलक जो है यह अकबर का पूरगामी कहा लाता है ठीक है बरेली नगर किस ने करवाई थी तो ये किस ने करवाया था इसका आपशन्राइट क्या होगा C number मकरन दराय ने करवाया था ये भी question आपका आया है निसके रहा है प्रचीन समय में बस्ती जनपत को किस नाम से जाना जाता था प्रचीन समय में बस्ती जनपत को किस नाम से जाना जाता था एक क्यान भी का A हो जाएगा कोसल के नाम से जानते थे कोसल के नाम से चनते ही कोसला रेस किस जनपत का प्रची नाम वोद यूटा था बान में का अफ्शन सही होगा क्या कि नमबर एटा था 1 इटा वानमेका अफ्शन सही होगा तो इल्द तुमें ने कराया था निसके रहा है इतिहासकार बदायूनी का मगबरा कहा है इतिहासकार बदायूनी जो थे ठीके इनका मगबरा कहां परिश्थी थे बहुत बार कोशन आपका आया भी है तो इनका जो मगबरा है आपका आप संट्राइट यहां पर हो जाएगा स और पलांट ये प्लांटर रफचिक नुश्च का लिय। न्रौर रोले सब का नुवाम्य सब्सक्रायब। 30% अमर्य आपसे कही रहा है विद furry अतर प्रदेश के किस जनपद में विश्थी थे विद प्रकुटी उत्तर प्रदेश के किस जनपद में श्ती थे आपका 97 का जवाब यहाँ पर क्या हो जाएगा ए नमबर बिजनोर ठीके बिजनोर निसके रहे महा भारत काल का दारा नगर आज किस जनपद में श्ती थे इटावा के पास आपकी चम्मा लदी आती है जो कि आपके यमना नदिविया कर मिल जाती है यह भी याद रखना न इसके रहे है कि आजम पूर की पारट साला किस जनपत में है आपसन राइट आपको होजाएगा गी नमबर बिजनौर झाल झाल